धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज।
जब से मैंने ये खुलासा किया है कि एग्रीमेंट जिसका जिक्र बार-बार भारतीय जनता पार्टी कर रही है, एग्रीमेंट जिसका जिक्र बार-बार राम जन्मभूमि ट्रस्ट कर रहा था, एग्रीमेंट जिसका जिक्र बार-बार विश्व हिंदू परिषद कर रहा था, दरअसल वो एग्रीमेंट 18 मार्च को कैंसिल हो गया था और उस एग्रीमेंट में 9 लोगों का नाम था, लेकिन रवि मोहन तिवारी का नाम नहीं था। और मैंने आपसे कहा था कि जब रवि मोहन नाम तिवारी का नाम एग्रीमेंट में नहीं था तो एग्रीमेंट में उसका नाम जब हो नहीं था तो फिर बैनामे में उसका नाम क्यों शामिल कराया गया? बैनामे में उसका नाम क्यों शामिल कराया गया? रवि मोहन तिवारी 2 करोड़ में बैनामा ले लेता है हरीश पाठक और कुसुम पाठक से। ये रवि मोहन तिवारी आया कैसे? और मैंने आप लोगों के लिए एक सवाल छोड़ा था कि ऋषिकेश उपाध्याय और रवि मोहन तिवारी के बीच में क्या रिश्ता है, ये रिश्ता क्या कहलाता है? मैं आज बता रहा हूं, भारतीय जनता पार्टी के मेयर ऋषिकेश उपाध्याय और रवि मोहन तिवारी रिश्तेदार हैं और ऋषिकेश उपाध्याय के समधी के साले हैं रवि मोहन तिवारी। इसलिए इनका नाम डाला गया कि इनके खाते में करोड़ों रुपए डाल के करोड़ों रुपए की बंदर बांट की जा सके, करोड़ों रुपए खाया जा सके, करोड़ों रुपए राम जन्मभूमि के चंदे का पैसा चोरी किया जा सके, इसलिए इनका नाम डाला गया। दूसरी बात, आज एक और अंग्रेजी के दैनिक समाचार पत्र ने खुलासा किया, भारतीय जनता पार्टी के लोग कल से बार-बार पूछ रहे थे, बगल की जमीन का रेट पता करो, बगल की जमीन का रेट पता करो। राम जन्मभूमि ट्रस्ट के लोग आदरणीय चंपत राय जी बार-बार कह रहे थे बगल की जमीन का रेट पता करो, वहां तो जमीन महंगी हो गई, वहां तो जमीन महंगी हो गई।
झूठ नंबर एक, पहले दिन चंपत राय ने कहा मैं इस मामले की स्टडी करूंगा, जबकि वो तीन महीने से महीने से सुल्तान अंसारी से मिल रहे थे और जमीन का सौदा कर रहे थे, उनको घटना के बारे में जानकारी थी। झूठ नंबर दो, फिर बोले सुल्तान अंसारी और रवि मोहन तिवारी के साथ पुराना एग्रीमेंट था, वो हमारे लिए बाध्यकारी था, इसलिए उन्होंने दो करोड़ में जमीन खरीदी, हमने उनसे साढ़े अट्ठारह करोड़ में खरीदी, जबकि सच ये था कि वो एग्रीमेंट ही अट्ठारह मार्च को रद्द हो गया था। झूठ नंबर तीन, चंपत राय ने कहा जमीन का रेट महंगा हो गया, जमीन का रेट ज्यादा है, अगल बगल की जमीन का रेट पता कर लो। भाजपा वाले मुझसे पूछ रहे थे, विश्व हिंदू परिषद वाले मुझसे पूछ रहे थे, राम जन्मभूमि के ट्रस्ट के लोग मुझसे पूछ रहे थे। अरे भाई, आप मुझसे क्यों पूछ रहे थे? चंदा चोरों को तो पता था कि बगल की जमीन का रेट आठ करोड़ रुपए है, आठ करोड़ रुपए। और अब मैं वो आठ करोड़ रुपए की जमीन का रेट बताता हूं। यह है गाटा संख्या दो सौ बयालीस। दो सौ बयालीस का मतलब कि बगल की जमीन, और इसका भी प्रति वर्ग मीटर, प्रति वर्ग मीटर इसका भी मूल्य है, देख लीजिए कायदे से, अड़तालीस सौ रुपए। जो जमीन, जो जमीन राम जन्मभूमि ट्रस्ट ने रवि मोहन तिवारी और सुल्तान अंसारी से खरीदी, उसका भी रेट है प्रति वर्ग मीटर अड़तालीस सौ रुपए, यानी जमीन बिल्कुल आसपास की है। और जो जमीन कुसुम पाठक से, कुसुम पाठक से जो जमीन सुल्तान अंसारी और रवि मोहन तिवारी ने खरीदी, उसका भी सर, सर, सर्किल रेट है अड़तालीस सौ रुपए प्रति वर्ग मीटर। अब आप लोगों को कोई डाउट हो तो पूछ लीजिएगा। अभी ये तीनों जमीन जिसका मैं जिक्र करने जा रहा हूं, इसका सर्किल रेट एक बराबर है। सर्किल रेट बराबर है, यानी जमीन एक ही जगह की है।
गाटा संख्या 243, 244, 246 साढ़े अट्ठारह करोड़ में खरीदी जाती है और गाटा संख्या 242 आठ करोड़ रुपए में खरीदी जाती है। यह है दस हजार तीन सौ सत्तर वर्ग मीटर और यह है बारह हजार बारह हजार अस्सी वर्ग मीटर। एक जमीन है बारह हजार अस्सी वर्ग मीटर, एक जमीन है दस हजार अस्सी वर्ग मीटर, दस हजार तीन सौ सत्तर वर्ग मीटर, एक जमीन है बारह हजार अस्सी वर्ग मीटर, एक जमीन है दस हजार तीन सौ सत्तर वर्ग मीटर। एक जमीन का दाम है साढ़े अट्ठारह करोड़ रुपए, एक जमीन का दाम है आठ करोड़ रुपए। ये भ्रष्टाचार है कि नहीं है? ये भ्रष्टाचार है कि नहीं? बिल्कुल बगल की जमीन, बिल्कुल बगल की जमीन, दोनों जमीनों में मात्र सत्रह सौ वर्ग मीटर का अंतर और एक जमीन आठ करोड़ की, दूसरी जमीन साढ़े अट्ठारह करोड़ की। यानी अगर इसी रेट में, इसी रेट में आठ करोड़ के रेट को ही अगर हम लोग मान लें, सही मान लें, जिसमें दस हजार तीन सौ सत्तर वर्ग मीटर खरीदा गया है, तो अट्ठारह करोड़ में करीब करीब छब्बीस हजार वर्ग मीटर जमीन खरीदी जा सकती थी। लेकिन आपने बारह हजार अस्सी वर्ग मीटर का दाम लगाया साढ़े अट्ठारह करोड़ रुपए और दस हजार तीन सौ सत्तर वर्ग मीटर का दाम लगाया आठ करोड़ रुपए। इतनी गणित तो कक्षा तीन के बच्चे को भी समझ में आ सकती है, जो चंपत राय जी को समझ में नहीं आ रही, जो भाजपाइयों को समझ में नहीं आ रही, जो विश्व हिंदू परिषद के लोगों को समझ में नहीं आ रही है। मैं फिर कहना चाहता हूं, ये इस देश के करोड़ों राम भक्तों की आस्था के साथ खिलवाड़ है। मैं फिर से कहना चाहता हूं, ये प्रभु श्री राम के मंदिर में घोटाला और भ्रष्टाचार है। मैं फिर से कहना चाहता हूं, प्रभु श्री राम का मंदिर अगर नहीं बन पा रहा है तो इसलिए नहीं बन पा रहा है क्योंकि राम मंदिर के नाम पर घोटाला और भ्रष्टाचार किया जा रहा है। भारतीय जनता पार्टी के नेता और राम जन्मभूमि ट्रस्ट के लोगों ने मिलके प्रभु श्री राम के मंदिर का पैसा खा लिया।